जय श्री राम। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि श्रावण का महीना प्रारंभ होने वाला है और हम सभी लोग चाहते हैं रुद्राक्ष को धारण करना, और वाकई में रुद्राक्ष को धारण करना चाहिए। रुद्राक्ष एकमात्र ऐसा शायद दिव्य अलौकिक औषधि है या अलौकिक शिव कृपा है जिसके माध्यम से जीवन के समस्त दुख और दारिद्र दूर हो जाते हैं। रुद्र संहिता के अंतर्गत तो भगवान शिव स्वयं अपने मुख से ब्रह्मा जी को ब्रह्मा जी को कहते हैं कि रुद्राक्ष की माला धारण करने वाले पुरुष को देखकर भूत, प्रेत, पिशाच, डाकिनी, शाकिनी उपद्रव अपने आप दूर भाग जाते हैं। जो व्यक्ति रुद्राक्ष की माला धारण करता है या करती है उसको कभी प्रेत बाधा नहीं होती है। भूत, प्रेत, पिशाच, डाकिनी, शाकिनी किसी प्रकार का भी भय हो, किसी प्रकार का भी दुख हो, सदैव अपने आप दूर हो जाते हैं। भगवान शिव कहते हैं कि अन्य जो द्रोहकारी राक्षस आदि हैं वह सबके सब दूर भाग जाते हैं। जो कृत्रिम अभिचार इत्यादि प्रयोग किए गए हैं, यानी किसी ने ये तंत्र क्रिया करने का प्रयास किया है, किसी ने जादू टोना करने का प्रयास किया है, कृत्रिम तंत्र कहते हैं जो किसी को मारने के लिए प्रयोग किया जाए, किसी को बर्बाद करने के लिए प्रयोग किया जाए। कृत्रिम का अर्थ है जो कृत्या जैसी राक्षसी का प्रयोग किया जाए, उस तंत्र को भी रुद्राक्ष धारण करने वाला अपने से दूर भगा देता है। यदि रुद्राक्ष धारण किए रहें तो किसी भी प्रकार का तंत्र इत्यादि आपके जीवन को प्रभावित नहीं कर सकता है। लेकिन क्या होना चाहिए? वो रुद्राक्ष असली होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए, नेचुरल होना चाहिए। रुद्राक्ष धारण करने वाले व्यक्ति के पास से लक्ष्मी दूर नहीं जाती, ये ध्यान रखिएगा। रुद्राक्ष धारण करने वाले व्यक्ति के पास से लक्ष्मी कभी दूर नहीं जाती है। सो जो रुद्राक्ष धारण करता है, लक्ष्मी सदैव उसके घर में निवास करती है। भगवान शिव और आगे क्या कहते हैं, बहुत सुंदर शब्दों में कहते हैं, रुद्राक्षधारी को देखकर सशंक हो दूर खिसक जाते हैं। पार्वती रुद्राक्ष मालाधारी पुरुष को देखकर मैं शिव कहते हैं, अगर रुद्राक्ष किसी ने धारण किया है तो मैं शिव, भगवान विष्णु, देवी दुर्गा, गणेश, सूर्य तथा अन्य देवता भी प्रसन्न हो जाते हैं। रुद्राक्ष की रुद्राक्ष के विषय में जान करके महादेवी बहुत प्रसन्न होती हैं। धार्मिक वृद्धि के लिए भक्ति पूर्वक मंत्रोच्चार द्वारा विधि पूर्वक श्रद्धा पूर्वक रुद्राक्ष को धारण करना चाहिए। यदि और कोई जानकारी प्राप्त करना चाहें आप मुझे कॉल कर सकते हैं, जानकारी प्राप्त कर, कर सकते हैं और हमारे साथ संपर्क कर सकते हैं। आपका बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।